टीवी के popular show shark tank India season three के नए एपिसोड में द रेज रूम नाम का एक बिजनेस आइडिया आया। इस कंपनी के संस्थापक सूरज पुसराला ने बताया कि कोई कैसे अपने गुस्से पर काबू पा सकता है। उन्होंने सभी से कहा कि आप चीजों को तोड़कर अपना स्ट्रेस दूर कर सकते हैं। हैदराबाद के रहने वाले सूरज ने अक्टूबर 2022 में द रेज रूम की शुरुआत की थी। उन्हें इसकी प्रेरणा बचपन के समय आने वाले गुस्से से मिली थी। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं reporter Ji. The rage room के फाउंडर सूरज ने बताया कि इससे आप एक सुरक्षित और नियंत्रित वातावरण में अपने गुस्से पर काबू पा सकते हैं। इसके बाद लोग ज्यादा सहज और तरोताजा महसूस कर सकते हैं। हैदराबाद से आए सूरज ने इसके बारे में अनोखे ढंग से बताया और अपने ब्रांड में 30% इक्विटी के बदले में 20 लाख रुपए की मांग की थी। आपको बता दें कि ऐसे में Shark अनुपम मित्तल ने कहा कि ओ, ये रेज रूम है, मैं समझ गया। इस पर सूरज ने कहा कि शार्क्स क्या आप भी गुस्से से भर जाते हैं? अनुपम ने अश्नीर ग्रोवर पर मजाक करते हुए कहा कि जिस शार्क को गुस्सा आता है वो तो गया। ये बात सुनकर विनीता सिंह और नमिता थापर जोर से हंस पड़ी। वहीं aman gupta ने कहा कि हमारी दिल्ली में तो बहुत जरूरी है। हालांकि द रेज रूम शो में डील हासिल करने में विफल रहे। इसी के बारे में बात करते हुए सूरज ने कहा कि shark tank में डील नहीं हो सकी, इसके बावजूद अनुभव बेहतर रहा। यहाँ आना और द रेज रूम के बारे में लोगों को बताना एक रोमांचक अवसर था। हालांकि कोई सौदा नहीं हुआ, लेकिन जो अनुभव और सीख मिली है वो हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी। तो shark tank India पर आए इस बिजनेस आइडिया के दौरान अनुपम मित्तल के कमेंट पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.